Radhe Krishna, let's talk home में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सामान देखकर सोच ही रहे होंगे कि आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो आज हम जो बना रहे हैं वो हम अपने जन्माष्टमी से रिलेटेड बना रहे हैं और जन्माष्टमी से रिलेटेड तो हम अपने ठाकुर जी का भोग ही बना सकते हैं। जब हम भोग बनाते हैं तो ये प्रसाद सबसे पहले बनता है। तो आप देख रहे होंगे इसे, ये धनिया है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ अपने ठाकुर जी के भोग के लिए कि हम धनिया की पंजीरी कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स, आज हम जो रेसिपी बना रहे हैं, जो मैं शेयर कर रही हूँ, मैं धनिया की पंजीरी ठाकुर जी के लिए कैसे बनाती हूँ वो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उसके लिए मैंने आधा कप साबुत धनिया ले लिया। ये धनिया वही है फ्रेंड्स जो हम सब्जी में अपना डालते हैं। तो ये सूखा धनिया है, ये मैंने आधा कप ले लिया है। ड्राई फ्रूट आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने काजू लिया है और ये ख़ास मैंने गोंद लिया है। ये गोंद है, ये भी वन फोर्थ के करीब है। काजू और ये kharbuje के बीज हैं और ये हमारा ilaychi powder है, ये मखाने हो गए और ये जो सूखा गोला होता है जिसे सूखा नारियल भी कहते हैं, ये वो है। तो फ्रेंड्स, पहले हम इसको धनिया को पीस लेंगे, इसको मिक्सी में पीस लेते हैं। कि फ्रेंड्स, हमने जो ये धनिया है वो मिक्सी में पीस लिया है। आप बहुत बारीक भी पीस सकते हैं, मैंने थोड़ा सा हल्का सा मोटा पीसा है। अगर आप बारीक पसंद करते हैं तो आप बारीक भी पीस सकते हैं। और अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। हम दूसरी का क्या करेंगे, ये जो हमारा गोला है जिसे हमने सूखा गोला लिया है, इसको या तो आप छील लीजिए और इसे ग्रेटर में कस लीजिए। मैं इसको छील नहीं रही हूँ, मैं डायरेक्ट ही ग्रेटर में इसको कस लूँगी। अगर आपको ये पसंद नहीं है ऊपर का छिलका तो आप इसको छील इसको किसी भी नाइफ़ से आप इसको छिलके को उतार सकते हैं। तो मैं इसको ग्रेटर में कस लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैं ये जो ग्रेटर लिया है मैंने, ये मैं बारीक वाले से कर रही हूँ। इसको हम इस तरीके से ग्रेट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारा ये जो गोला है वो हमने कस लिया है, खूब बारीक हो गया है ये। और अब हमने अपनी गैस पर कढ़ाई रख दी है। हमने इसमें देसी घी डाल दिया है फ्रेंड्स। आप इसमें रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है। बट अगर आप प्रसाद बना रहे हैं तो मैं तो सजेस्ट करूँगी कि आप देसी घी ही डालिए। तो ये हमने ने एक बड़ा चम्मच देसी घी इसमें डाल दिया है और अब मैं एक एक करके ड्राई फ्रूट्स को तलूँगी। ये मैंने काजू डाल दिए हैं इसमें। तो इसमें काजू डालने के बाद हम इनको हल्का सा कलर आने तक इसी में घी में अपने तल लेंगे। देखिए, ये हमारे हल्के से कलर चेंज हो गया है और हम अब इनको निकाल लेते हैं। बस इतना ही इनको तलना है, इससे ज़्यादा नहीं तलना आपको।
और अब हम काजुओं के बाद ये गोंद है हमारा, गोंद को हमेशा डीप फ्राई करना है फ्रेंड्स, तो इसलिए क्योंकि ये अगर आप डीप फ्राई नहीं करेंगे तो ये फूलेंगे नहीं। तो मैं इनको दो बार में डालूँगी, आधा अभी डाल रही हूँ और आधा, क्योंकि ये फूलता है और अगर आप ये फूलेगा नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये गैस को बिल्कुल धीमा कर रखा है और ये देखिए हमारा गोंद किस तरीके से फूल रहा है। ये इसी तरीके से आपको फुलाना है। अगर ये फूल गया तो आपका ये अंदर तक बिल्कुल पक जाएगा। तो इसीलिए हमने थोड़ा-थोड़ा करके इसको तल रहे हैं ताकि हमारा ये अंदर से कच्चा ना रह जाए। अब ये तल गया है हमारा। अब हम दूसरे बार का डालते हैं। तो देखिए ये दूसरी बार का गोंद भी मैं इसमें डाल देती हूँ। आप जितना भी लें, अगर आप ज़्यादा ले रहे हैं तो उसको तीन बार में कर लीजिए, मेरे वाले नाप से ले रहे हैं तो दो बार में। आप वो खुद एडजस्ट कर लीजिए कि आपको किस तरीके से कितनी बार में वो तलना है। बस हमें ये ध्यान रखना है कि वो अंदर तक तल जाए। हम डाल रहे हैं इसमें मखाने। मखाने को भी हम ऐसे ही तलेंगे जो थोड़ा क्रिस्पी हो जाएंगे। गैस हमारी बिल्कुल धीमी है, इसको बिल्कुल करारा होने तक आप इसको भी इसी तरीके से तल लेंगे। हमने मखाने अपने निकाल लिए, हमारे मखाने तल गए हैं और अब हम तल रहे हैं अपने बीज। ये जो बीज हैं वो मैं इसमें डाल देती हूँ। इसको हम चटकने तक, जब तक हमारे बीज फूल नहीं जाएं, ये आप देख रहे होंगे। ये फ्रेंड्स हमने बीज भी अपने तल लिए हैं। बीज जब तक तलने हैं आपको, जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ नहीं आने लग जाए, जब चटकने की आवाज़ आने लगे तब आप इसमें नारियल ऐड कर दीजिएगा। ये जो आपने कच्चा गोला था, जो हमारा पका हुआ गोला, गोला सॉरी, ये थोड़ा सा हमें इसको भी भूनना है, तो ये इसी के साथ भुन जाएगा। इसको थोड़ा सा एक मिनट के लिए भून लेंगे हम। तो देखिए हमारा ये नारियल है, जो बीज और नारियल थे, ये हल्का सा कलर चेंज हो गया है। और अब हम इसके अंदर जो हमने धनिया डाला था ना, जो पीसा था, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए इसको धनिए को भी हमने ऐड कर दिया है और अब इसको हम थोड़ा सा मंदी मंदी गैस में भूनेंगे। आप फ्रेंड्स बिल्कुल तेज़ गैस पे नहीं भूनिएगा, क्योंकि धनिया अगर तेज़ गैस पे आप भूनेंगे तो धनिया कड़वा हो जाएगा, इसलिए बिल्कुल धीमी धीमी गैस पे आपको थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भूनना है, थोड़ी सी खुशबू आ जाए जब तक भूनना है। तो फ्रेंड्स आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा और मेरी इस रेसिपी को शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिएगा। तो देखिए इसको हम अच्छे से भून लेते हैं धीमी धीमी गैस पर। देखिए फ्रेंड्स हमारा ये जो धनिया का पंजीरी है ये भुन गई है हमारी और अब मैंने गैस बंद कर देती हूँ और इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमारा जो ये ड्राई फ्रूट है हम इन्हें थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा काट लेते हैं या किसी खरबट्टे में कूट लेते हैं इसको। हम ऐसे ही मखानों को भी कूट लेंगे और जो हमने गोंद हमने जो तला है उसको भी कूट लेंगे खरबट्टे में। और आप चाहें तो काजू को भी, बादाम को भी आप खरबट्टे में कूट सकते हैं या फिर इसे चक्कू ना, नाइफ़ की सहायता से आप इसे काट भी सकते हैं मोटा मोटा। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले इनको हम कटिंग कर लेते हैं और खरबट्टे में कूट लेते हैं। मैं इस तरीके से आपको दिखा देती हूँ कि इसमें मैंने जैसे मखाने डाल दिए हैं और आप इन्हें इस तरीके से कूट लीजिए। थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा ही कूटना है, आपको बारीक नहीं कूटना, क्योंकि जब ये करारा करारा हमारे मुंह में आता है तो ये बहुत टेस्टी लगता है। तो आपको इस तरीके से मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ये इस तरीके से मोटा मोटा कूटना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जो काजू हैं वो इस तरीके से थोड़ा मोटा मोटा नाइफ़ से कट कर लिए हैं और ये मैंने सब अपना गोंद भी क्रश कर लिया है और जो हमारे मखाने थे वो भी क्रश कर लिए हैं। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, जो हमारे धनिए की जो हमने कढ़ाई में पंजीरी बनाई थी, जो धनिए को रोस्ट किया था, वो धनिया हम इसके साथ मिला देंगे, क्योंकि इसमें हमारा सूखा नारियल भी है और बीज भी हैं जो हमने तले थे बीज अपने, तो ये सारा मटेरियल हम इसके अंदर मिला देंगे। तो ये इसको मैं मिला देती हूँ। ये इसमें डाल दिया है। ये हमने जो काजू कट किए थे वो भी हम इसमें मिला देते हैं। और ये मैं इसमें मिला रही हूँ ilaychi powder जो मैंने एक चम्मच लिया है, ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। और ये हमारी भूरा है, हमने ये चीनी पीसी हुई है, इसको हम छान के डालेंगे। मैंने एक स्ट्रेनर ले लिया है, छान लेती हूँ मैं इसको। इसको अच्छे से छान लेते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर हो जाता है तो गीठाएँ सी पड़ जाती हैं हमारी, वो जो गीठाएँ हैं फिर हमारे प्रसाद में आएंगी, तो इसलिए मैं इसको छान के डाल रही हूँ। देखिए ये हमने छान लिया है, इसको हम अलग कर देते हैं और अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। ये जो फ्रेंड्स मैंने बूरा ली है, ये मैंने वन फोर्थ कप ली थी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग आप इसमें ड्राई फ्रूट मिला सकते हैं। तो इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये प्रसाद बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। और अब मैं ठाकुर जी के भोग के लिए इसमें इस तरीके से एक तुलसा का पत्ता डाल दूंगी, क्योंकि आप सब लोगों को पता ही है कि तुलसा के बिना हमारे ठाकुर जी को भोग नहीं लगता। तो फ्रेंड्स, हमारी ये पंजीरी का प्रसाद तैयार हो गया है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, फिर से मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए Radhey Krishna.